नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। नए वर्ष की सभी दर्शकों को हार्दिक शुभकामनाएँ। आज नए साल के दिन चाहे जान चली जाए, घर के दरवाजे से फेंक दें यह एक चीज, नहीं तो माँ लक्ष्मी नाराज हो जाती हैं। जी हाँ दोस्तों, आज चूंकि नया साल है और आज कई शुभ संयोग बन रहे हैं। आज अमृत सिद्धि योग भी है, पुष्य नक्षत्र भी है और गुरु पुष्य योग के बनने से बेहद ही शुभ संयोग बनता है। और दोस्तों आज बहुत सारे यानी कि उपाय वगैरह इस पुष्य नक्षत्र में किए जाते हैं और बहुत सारे यानी कि टोटके किए जाते हैं। तो आप चाहते हैं कि आपके घर में खुशहाली बरकत बनी रहे, माता लक्ष्मी जी के सदैव वास रहे। आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी जी आपके घर से कभी भी ना जाएं और आपके घर में दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करती रहें, तो आपको यानी घर के दरवाजे से फेंक देना है यह एक छोटी सी चीज़। दोस्तों माता लक्ष्मी जिसके ऊपर प्रसन्न हो जाती हैं उसको बहुत कुछ देकर जाती हैं। वैसे दोस्तों आज के दिन जरूर ये उपाय वगैरह किए जाते हैं, कई तरह के उपाय होते हैं, लेकिन आज हम आपको एक ऐसे यानी एक छोटा सा प्रयोग बताएंगे जो आपको करना है, एक छोटा सा टोटका। वैसे तो देखिए इस यानी कि हमारे नए साल जो होता है हमारे हिंदू धर्म में चैत्र मास में मनाते हैं, लेकिन फिर भी एक नया साल की जो रीत रिवाज चल गई है जनवरी एक जनवरी को जो हम मनाते हैं और खुशियाँ खुशियों के साथ मनाते हैं। तो देखिए ये जो समय रहेगा, जैसे कि आप इस दिन बहुत सारे अपने दोस्तों को यानी कि उपहार देते हैं, चित्र वगैरह बहुत सारे ऐसे कि यानी खुशहाली के लिए, मेल मिलाप के लिए यानी कि सरप्राइज देते हैं, गिफ्ट देते हैं, लेकिन कुछ टोने टोटके भी करते हैं। क्योंकि आज पुष्य नक्षत्र योग है और अमृत सिद्ध योग, सर्वार्थ सिद्ध योग, और ये आज के दिन यानी कि सूर्य और बुध के कारण बुधादित्य राजयोग भी बन रहा है और आज के दिन यानी कि शनि और गुरु के कारण नीच भंग राजयोग भी बन रहा है। तो कई सारे शुभ संयोग बन रहे हैं जिसके कारण आज का दिन बेहद ही खास बन जाता है। अब दोस्तों यह एक छोटी सी चीज है जो आपको अपने दर, घर के दरवाजे से बाहर फेंक देना है। आप चाहते हैं कि घर में बरकत बनी रहे, माता लक्ष्मी आपके घर में सदैव वास करे। वैसे दोस्तों बात तो बहुत यानी कि टोने टोटके के बहुत ज़्यादा उपाय किए जाते हैं, लेकिन उनमें से एक है आपको मिर्च, यानी लाल मिर्च क्या करना है आपको ले लेना है। और लाल मिर्च को थोड़ा सा आप यानी कि चाहे तो अपने घर को यानी कि निगेटिव ऊर्जा जो बाहर करने के लिए आप चाहें तो लाल मिर्च को जला के पूरे घर में धुआं दिखाएं, इससे आपके घर की जो सारी निगेटिव ऊर्जा है वो बाहर चली जाती है और पॉजिटिव ऊर्जा वास करती है। वैसे दोस्तों मिर्च लाल यानी कि लाल जो मिर्च होती है उसको आप क्या करें कि एक यानी कि कटोरी पे रख लें और उसको में थोड़ा सा यानी कि आप चाहें तो काला तिल डाल दें और सरसों के दाने डाल दें, दो चार छः दाने, और उसको जला दें उसमें, यानी जला के और उसका जो यानी कि राख होता है उसको अपने घर के यानी कि बाईं तरफ, दरवाजे के बाईं तरफ फेंक दें। इससे आपके घर की सारी यानी निगेटिव ऊर्जा बाहर चली जाती है और आपका घर एक बार फिर स्वच्छ हो जाता है, किसी की बुरी नज़र नहीं लगती और शत्रु विरोधी तो चाह कर भी आपका कुछ भी नुकसान नहीं कर पाता।
देखिए, माता लक्ष्मी जी को यानी खुश करने के लिए आज के दिन बेहद ही ज़्यादा यानी कि एक छोटा सा प्रयोग करना है। लाल मिर्च और आपको काला तिल लेना है और काले सरसों के यानी वो लेना है, क्या कहते हैं, राई जिसको कहते हैं सरसों। आप इन तीनों को लेके और अपने दाहिने हथेली पे रख लेना है। और आज आपको अभिजीत मुहूर्त में यानी कि दोपहर ग्यारह बज के छत्तीस मिनट से लेकर बारह बज के चौबीस मिनट पे करें, या तो फिर आप दिन में नहीं कर पाते हैं तो आप रात्रि में भी कर सकते हैं, यानी कि सात और नौ बजे के बीच में कर सकते हैं। तो आपको यानी कि क्या लेना है, लाल मिर्च और सरसों के दाने लेना है और थोड़ा सा काला तिल ले लेना है। इन तीनों को अपने दाहिनी हाथ के हथेली पे रख के और अपने सर से यानी कि तीन बार उल्टे बार लें या ग्यारह बार और अपने घर के बाईं तरफ दरवाजे की ओर फेंक दें। यकीन मानिए इससे बहुत ज़्यादा लाभ होता है। और माता लक्ष्मी जी, देखिए जब आपका घर स्वच्छ रहता है तो आपके माता लक्ष्मी जी भी प्रसन्न रहती हैं और उनका भी, उनकी भी कृपा बनी रहती है। तो आपको ये उपाय जरूर करना चाहिए। लाल मिर्च में थोड़ा सा नमक मिलाकर और आप अपने मुख्य दरवाजे के यानी कि सामने, यानी कि आप क्या करें कि लाल मिर्च और थोड़ा सा नमक अपने मुख्य दरवाजे के बाईं तरफ जरूर फेंक दें आज के दिन। यकीन मानिए धन की बा, बारिश होगी और माता लक्ष्मी जी सदैव आपके ऊपर कृपा बनाए रखेंगी। वैसे देखिए आज के दिन आप नींबू और लाल मिर्च अपने मुख्य घर के दरवाजे के पास जरूर बांधिएगा। इससे क्या होता है, लोगों की बुरी नज़र आपके घर में प्रवेश नहीं करती। और साल का पहला दिन है तो चूंकि साल के पहले दिन में अगर बुरी नज़र नहीं प्रवेश करेगी तो पूरा साल आपके घर में बरकत होगी। माता लक्ष्मी जी इससे बहुत प्रसन्न होते हैं, क्योंकि जब माता लक्ष्मी इस पुष्य नक्षत्र में कहते हैं कि पुष्य नक्षत्र में माता लक्ष्मी हर घर में भ्रमण करती हैं और जिस घर में यानी कि देखती हैं कि अगर लाल मिर्च और नींबू टंगा हुआ है मुख्य दरवाजे पर, उस घर में जरूर वास करती हैं और अंदर प्रवेश करती हैं, नहीं तो नाराज होकर बाहर चली जाती हैं। तो आप ये उपाय जरूर करिए, इससे बहुत लाभ होगा। लाल मिर्च से ये उपाय जरूर करें। आप चाहें तो आज के दिन, चूंकि पुष्य नक्षत्र शाम तक है, तो आप चाहें तो लाल मिर्च को यानी पीले धागे पे या लाल धागे पे यानी कि आप उसको बांध दें और उसमें आप थोड़ा सा यानी कि क्या करें कि एक नींबू भी बांध दें और अपने यानी जो आंगन होता है बीच आंगन पे रख दें और उसमें क्या करें कि वहीं पर थोड़ा सा नमक उसमें डाल दें और नमक डालने के बाद थोड़ा सा काला तिल और काले सरसों के दाने डाल दें और उसको आज आप यूं ही पहले यानी बीच आंगन में या आप जैसे कि आपका खुला स्थान जो भी घर पे हो उसमें आप रख दें और उसको कम से कम एक घंटा दो घंटा रहने दें और एक दीपक जला दें वहीं पर।
और उसके बाद दीपक ज़्यादा ना जले, थोड़ा ही जलना दे, एक घंटा, दो घंटा इतना ही तेल डालें। और उसके बाद जब वो दीपक जल जाए तो आप उस नींबू को और उस यानी लाल मिर्च को और वो जो आपने उसमें काला सरसों के दाने और राई या सरसों और काला तिल आपने रखा हुआ है, इन सबको आप लेकर और अपने मुख्य दरवाजे के बाईं तरफ़ फेंक दें। यकीन मानिए, आपके घर में माता लक्ष्मी जी इसी दिन से यानी नए वर्ष से आपके घर में वास करना प्रारंभ कर देंगे तो पूरे वर्ष, एक वर्ष तक रहेंगी और माता लक्ष्मी जी जब, जब आपके घर पे रहेंगी तो धन की कोई कमी नहीं रहेगी। इसलिए नए वर्ष के इस साल के पहले दिन आप ये उपाय ज़रूर करिए, इससे बहुत लाभ होगा। और माता लक्ष्मी जी की कृपा बन जाती है तो आपके घर में नौकरी, व्यवसाय, आपके कार्य क्षेत्र पर दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करते नज़र आएँगे। सत्य विरोधी कभी भी एक्टिव नहीं रहेंगे और भारी नहीं रहेंगे आप पर। शत्रु विरोधी चाह कर भी आपसे दूर भागेंगे और आपके काम की तारीफ़ लोग करेंगे। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा, क्योंकि जब धन आएगा तो हर कोई आपकी प्रशंसा करेगा और हर कोई आपका मान सम्मान करेगा और लोग आपकी कामयाबी से जलेंगे भी। इसलिए ये उपाय ज़रूर करिए। चूँकि साल का पहला दिन है तो इस महासंयोग में ये उपाय ज़रूर करिए। अपने घर के मुख्य के दरवाजे से, यानी मुख्य दरवाजे से ये जो हमने उपाय बताए हैं, कई उपाय हमने बताए, इनमें से कोई भी आप कर सकते हैं, जो भी कर लेंगे उसमें आपको फ़ायदा ज़रूर होगा। तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में सच्चे दिल से जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिख दिया करें। और दोस्तों जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसे शेयर करिए। जय माँ लक्ष्मी।